नमस्कार, Daya.com में आपका स्वागत है।
चींटियों से अपने सामान को कैसे बचाना है ये आज हम देखने वाले हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। चींटियाँ ना आए इसलिए हम ट्रिक्स सर्च करते हैं, लेकिन कितने भी पापड़ बेल लो, चींटियों से छुटकारा नहीं मिलता। धूप में सूखने के लिए डाल रखी थी और देखिए इस डिब्बे में भी चींटियाँ लग गई है। जिस वजह से चींटियाँ आती है उस वजह को ही मिटा दे तो थोड़ा तो रिलीफ मिलेगा ही। खाना बनाते समय तेल के छींटे भी उड़ जाए या ज़रा सा भी खाना गिर जाए तो उसमें चींटियाँ लग जाती है। इसलिए किचन का काम हो जाने के बाद जल्द ही गैस और किचन टेबल की साफ़ सफाई कर देनी चाहिए। इससे भी थोड़ी सी तो हमारी परेशानी कम हो जाएगी। जितना हो सके साफ़ सफाई का ख्याल रखें। हमारे पास कोई भी पुराने दुपट्टे होते हैं या पुरानी साड़ी या कोई भी कपड़ा, उससे हम हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से बैग तैयार कर लेते हैं। अगर आपके पास छोटी बड़े आकार में पॉलीथीन बैग्स है तो उसे भी हम यूज़ कर सकते हैं। इस तरह की लेस या किसी भी प्रकार की डोरी हमें चाहिए बस। देखिए, मैंने इस डिब्बे में तेज़ पत्ता डालकर रखा था तो चींटियों ने इस डिब्बे को ही घेर लिया। चींटियों को इसकी गंध पसंद नहीं, उसकी गंध पसंद नहीं, ये डालकर रखो वो डालकर रखो, कुछ फ़ायदा नहीं होता, उल्टा उसमें ही चींटियाँ लग जाती हैं। हॉट पॉट में भी चींटियाँ आ जाती हैं तो उसे हम पानी में रख देते हैं, लेकिन इस तरह पैक करके रखेंगे तो झंझट करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सोच रहे होंगे कि ऊपर से कागज़ की तरह कपड़े को रखेंगे तो भी चलेगा, ये भी ठीक है, लेकिन कई बार बारीक बारीक चींटी उसमें से घुस जाती है तो हम उन्हें पूरी तरह से ब्लॉक करेंगे, आने का कोई भी रास्ता नहीं बचेगा। चींटियों के आने जाने के रास्ते में मिर्च मसाला डालकर रखने से भी कुछ नहीं होता। उनका रोज़ का रूट थोड़े ही फिक्स होता है। आज यहाँ पर मिर्च मसाला डाला तो वो अपना रास्ता बदल के नहीं आ सकती, सीधी सी बात है। तो हम जिस वजह से ये चींटियाँ आती है उस वजह को ही मिटा देते हैं। हम हमारा जो भी सामान है जहाँ चींटियाँ अटैक करती है उस सामान को इस बैग में डालकर सील करते हैं। ये चींटियाँ इतना परेशान करती है कि कभी-कभी तो ये आटे के डिब्बे को भी नहीं छोड़ती। हम ट्रिक्स आजमा कर थक जाते हैं। हम अक्सर डिब्बों को कागज़ लगा कर रखते हैं, लेकिन ये उपाय हम हर जगह नहीं आजमा सकते। बड़े-बड़े डिब्बों को हैंडल करना मुश्किल हो जाता है। कई बार तो कागज़ की वजह से ढक्कन बहुत ही टाइट हो जाते हैं, उन्हें निकालने में मुश्किल हो जाती है। तो हम ऐसे ट्रिक्स इस्तेमाल करते हैं जो आसान हो। बस स्वीट ऑयली चीज़ों को इस तरह से पैक करके रखना है। हम हर जगह एयर टाइट कंटेनर यूज़ नहीं कर सकते, लिमिटेशंस आ जाती है। तो जहाँ जहाँ रोज़ के सामान में चींटी लगने का डर है, बस उस सामान को इस तरह से सील करके रखना है, हमारे लिए आसानी हो जाएगी।
ये दिखने में अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन ये सामान हम कबड़ में रख देंगे और चींटियों से होने वाली परेशानी से और उन नाकाम तरीकों से तो ये बेटर है। तो मिलते हैं एक और ऐसी ही वीडियो लेकर। आप हमेशा खुश रहिए, हेल्दी रहिए।